आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ google chrome me add kaise band kare। दोस्तों, अगर आपके भी google chrome में कई प्रकार के ऐड आते रहते हैं, यानी आपके google chrome में अब जैसे ही ओपन करते हैं तो कोई साइट वगैरह ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है, कोई वेबसाइट ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है और उसमें काफ़ी सारा जो है गलत ऐड या फिर कोई ऐसा ऐड दिखाने लगता है जिससे हमारा फ़ोन हैंग वगैरह होने लगता है। अगर आप इस ऐड को अगर बंद करना चाहते हैं वो भी हमेशा के लिए, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मात्र दो सेटिंग मैं बताऊंगा जहां से इस ऐड को आप परमानेंटली हमेशा के लिए बंद कर सकते हैं। अगर आपको भी जानना है तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। google chrome me aane wale add को आप कैसे हटा सकते हैं, कैसे बंद कर सकते हैं, आइए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, chrome ब्राउज़र को ओपन कीजिए। आप यहाँ पे chrome को ओपन कीजिए या फिर गूगल को, दोनों सेम ही है। इसके बाद ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का पेज दिखेगा। अब ऊपर में यहाँ पे आपको एक थ्री लाइन का बटन दिखाई देगा, हर google chrome के अंदर मिलेगा, तो आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे आपको एक सेटिंग वाला बटन दिखेगा, हर एक google chrome में भी ये भी आपको मिल जाएगा। सेटिंग वाले बटन में आइए। सेटिंग वाले बटन में आने के बाद यहाँ पे काफ़ी सारा आपको सेटिंग मिलेगा। अब क्या कीजिएगा, सबसे नीचे आइए और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आपको साइट सेटिंग का। यहाँ पे आप देखिए, अ, एस I T कुछ इस प्रकार से यहाँ पे साइट सेटिंग होगा। तो यहाँ पर आपको साइट सेटिंग वाले बटन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आपके सामने आ जाता है। अब आपको पहला सेटिंग क्या करना है ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे सबसे पहला सेटिंग आपको सबसे नीचे आना है, ठीक है, सबसे नीचे आइए। अब यहाँ पे देखिएगा थोड़ा सा नीचे आकर तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा पॉपअप्स एंड रीडायरेक्ट्स। यहाँ पे आपको क्या करना है, इस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। पहला सेटिंग ये करना है, यहाँ पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑन ऑफ टाइप का बटन दिखेगा, तो इसको आपको ऑफ कर देना है। यानी आप अब अपना chrome ब्राउज़र को जैसे ही ओपन करते होंगे और ओपन करने के बाद कोई साइट वगैरह ओपन करते होंगे तो उसके साइट की जगह पे कोई और साइट यहाँ पर ओपन हो जाता है, तो इस चीज़ को ऑफ कर दीजिएगा तो वो यहाँ पे ओपन नहीं होगा, ठीक है। अब बैक आइए। अब दूसरा सेटिंग क्या करना है, ये सेटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपके फ़ोन के अंदर यहाँ पर उसी सेटिंग के नीचे आइएगा तो यहाँ पे आपको जो है एक यहाँ पे ads का बटन दिखाई देगा। आपको ads वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पे जो है ए डी एस लिखिएगा, यहाँ पे ए डी एस ध्यान से देखिए, ए डी एस वाला ऑप्शन होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। और यही ऑप्शन है जो आपके फ़ोन का जो है ads चालू करके रखता है। अगर ये ऑप्शन ऑन है तो आप इसे ऑफ़ कीजिए। ऑफ़ करने के बाद आपके फ़ोन के अंदर ब्लॉकेड ऐप्स, यानी दोस्तों आपका जो यहाँ पर जो भी मतलब ads आएगा वो ब्लॉक हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है ads are blocked, देखिए ध्यान से। और यहाँ पे कोई भी साइट वगैरह जो है वो भी नहीं खुलेगा, कोई ऐसा मतलब हैकिंग वगैरह वाला जो साइट है वो नहीं खुलेगा। तो इस चीज़ को आपको ऑफ़ करना है और दो सेटिंग ऑफ़ कर लीजिए तो आपका यहाँ पर google chrome से जो है हर एक ऐड ख़त्म हो जाएगा। इसी प्रकार से आप यहाँ पर google chrome से ads को बंद कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।